ये था कि पिछले 10 सालों में 2014 से लेकर के 2024 तक बीजेपी गवर्नमेंट ने 411 एमएलए को खरीदा है। मतलब पैसे के लिए नाचता है बंदर, जब हमको खेल दिखाने आता है मदारी, तो वो भी जब उस बंदरिए को नचाता है तो वो पैसे के लिए नचाता है। और जब एक सांसद थे वो कुछ नहीं है, वो कहते हैं कम से कम हमको दो सांसद मिलने चाहिए और हमको सिक्स शेड्यूल के अंदर, अब सिक्स शेड्यूल के अंदर लद्दाख को प्रोटेक्शन मिलना चाहिए। सिक्स शेड्यूल का क्या मामला है कि जो भी भारतीय समय का है वो उसने उन्होंने एक कानून पारित कर दिया है, वो है यूनिफॉर्म सिविल कोड। मतलब भारतीय संविधान के अंदर जो डीपीसीसी है, मतलब एक लड़का एक लड़की बिना शादी किए हुए साथ में रहते हैं, उनका बच्चा भी हो जाता है तो उसको लिविंग रिलेशनशिप कहते हैं। तो उसके लिए मस्जिद को हटाने के लिए पहुंचता है, इलीगल हो कुछ भी हो, लेकिन जो मुसलमान लोग हैं उन पर पत्थरबाजी करना स्टार्ट कर देते हैं ऑफिसर से। ये भी गलत है, उनकी सारी ऐसी क्षेत्रीय पार्टियां हैं तो उनको नुकसान होता है क्योंकि हिंदू वोट उनके साथ में पड़ेगा, उनको ये साथ में लेकर के चलती है मुसलमानों को और कहती है कि जो अब मुसलमानों से तो ये चुनाव नहीं जीत सकती, केवल बीस परसेंट जनसंख्या है। लेकिन ये बात फिर लोगों को आपस में ये भी बांटना शुरू करती है जाति के नाम पर। ढाई सालों से फायर स्ट्रक्चर बनाई नहीं है मध्य प्रदेश के अंदर, पुराना ही फायर स्ट्रक्चर काम कर रहा है। यानी कि जो आप मतलब ये इस, ये सोच करके यूनाइट हुए कि हम आपको बचाएंगे, जनता खतरे में, लोकतंत्र खतरे में, कोई खतरे में भैया, खतरे में है। मतलब जो पॉलिटिकल पार्टियां हैं वो मिसयूज करती है। अंदर भारत रत्न दिया RLD को खींचने की मीडिया के अंदर हलचल तेज हो गई कि RLD जाने वाली है। मतलब कुछ पर ये रिपोर्ट बनाई गई है, मतलब 2022 में कितने लोग कैंसर से पूरी दुनिया में इफेक्ट हुए, तो आपको दो करोड़ लोग दो हज़ार बाईस में कैंसर से अफेक्टेड हुए, जिसमें नब्बे लाख लोगों की जान जा चुकी है। भारत के कॉन्टेक्स्ट में भारत की बात करें तो इसमें टॉप किया है बेंगलुरु और पुणे। बेंगलुरु का छठवें नंबर पर और पुणे सातवें नंबर पर, और दिल्ली और मुंबई भी इसे जिनमें मतलब बीजेपी का शासन नहीं है उनके लिए उनका आरोप यह है कि बीजेपी उनके पास में कम पैसा देती है, मतलब उनके राज्यों को कम पैसा देती है। पश्तू लैंग्वेज के लिए सर्वश्रेष्ठ बेस्ट वैश्विक संगीत है ना, वो डायरेक्शन लिस्ट लेकर के बिग बॉस बना जाती है। मतलब फालतू की बकवास करते हैं, गाली देते हैं उनकी सूरी, गाली वाला कल्चर कैरी मिनाटी उनको फॉलो करेंगे, ये अच्छा काम करने लगे उनको भी देश द्रोह करने की जो प्रवृत्ति होती है ना वो धर्म को देख करके नहीं आती, तो इसलिए उन लोगों को शांत रहना चाहिए। हम वीडियो के लास्ट
स्वागत है आपका एक बार फिर से संडे समाचार में, जहां हम आपको सही तथ्यों के साथ में, सही फैक्ट के साथ में खबरों को दिखाते हैं, ना कि पॉलिटिकल एजेंडा के साथ में जो कि मीडिया करने लग रहा है। मीडिया तो एक तरह से किसी पार्टी की जो IT cell हो जाती है ना, उस जैसे बन गया है। मतलब अगर कोई पार्टी का आदमी है, जैसे बीजेपी पार्टी का कोई व्यक्ति है, वो अपनी बुराई सुन सकता है लेकिन मीडिया नहीं सुन सकता।
प्रधानमंत्री मोदी की स्पीड के साथ मैच नहीं कर पा रहा।
धर्म की पिच पर हाथ आजमा रहे rahul gandhi ने बीजेपी की तरफ सियासी फुल टॉस गेंद फेंक दी है।
हिंदू हृदय सम्राट के रूप में उभरे हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी।
प्रधानमंत्री मोदी का मुकाबला एक कंफ्यूज्ड विपक्ष से है।
ये भारत जोड़ो यात्रा नहीं, मुसलमान जोड़ो यात्रा है।
ऐसा होने लग रहा है। इससे बचने के लिए हमने ये प्रोग्राम चालू किया है, क्योंकि जो इलेक्शंस के वक्त में देश के अंदर अराजकता का माहौल है, धर्म के अंदर आपस में भिड़ाने की कोशिश पूरी की जा रही है, जातियों के नाम पर बांटने की कोशिश की जा रही है। जो नेता आपसे वादा करते हैं वो ग्राउंड पे होता नहीं है। निशाना कहीं और निशाना कहीं लगाते हैं, तीर कहीं चलाते हैं। इस तरह से अब उनका निशाने को जो वो बोलते हैं वो सही नहीं होते, लेकिन उसके पीछे जो छिपा उनका मकसद रहता है उसको बताने की कोशिश करेंगे। एक छोटी सी कोशिश है, अगर आपको अच्छी लगे तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। काफ़ी मेहनत लगती है ऐसी वीडियो को बनाने के लिए, कम से कम बीस बीस से पच्चीस घंटे की मेहनत लगती है कंटेंट तैयार करने में, वीडियो एडिट करने में। इतना आपके लिए सब्सक्रिप्शन फ्री है, आसानी से सब्सक्राइब कर सकते हैं।
आपके सामने एक बड़ा सा रेड बटन है।
हाँ, है, है। हाँ।
दबा दिया, आगे बोलो। तो हम सबसे पहले बात करेंगे political news की। political news के अंदर ऐसा हुआ जो आप, आपको मैंने पहले ही संडे शो में बताया था कि बजट सेशन चल रहा है इंडियन पार्लियामेंट के अंदर। जो हमारे देश का संसद भवन है, यहाँ पे चार सत्र चलते हैं, अलग अलग मानसून सत्र होता है, शीत शीत सत्र होता है और जो अलग अलग सत्र होते हैं इसमें साल की शुरुआत से पहले एक बजट सत्र होता है। बजट सत्र में देश की आ, सरकार बजट लेके आती है, उसी के ऊपर आ, आ, जितने भी हमारे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं वो एक दूसरे में बिल लाने लग रहे हैं। कोई जो सरकार है ना, सरकार के पास में बहुमत है तो सरकार बिल लाती है। बिल को बिल में और एक्ट में क्या अंतर रहता है, आपके पास में ये कंफ्यूजन रहता है। जो बिल रहता है ना, जो जब लोकसभा और राज्यसभा में पास होने के बाद में कोई भी बिल जब राष्ट्रपति के पास में सिग्नेचर होते हैं तो वो एक्ट बन जाता है। और एक्ट और लॉ में ये अंतर रहता है कि लॉ संविधान के अंदर कानून रहते हैं, उसी के अकॉर्डिंग एक्ट बनाए जाते हैं। इनके अंदर थोड़ा बारीक सा अंतर है, तो कई सारे बिल लाने लग रही है। तो आ, जो हमारी फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमण, उन्होंने कहा है सैटरडे के दिन white paper लेकर के आने वाली है ऑन Indian economy, जिसके अंदर बताएंगी कि पिछले पिछले दस साल की सरकार ने 2004 से 2014 तक मतलब क्या किया उन्होंने इकोनॉमिक के सेक्टर में एक व्यवस्था है जिसके अंदर से पैसे का लेन देन होता है, रोजगार रोजगार महंगाई के लिए ऐसे कौन से कदम उठाए जिस उनके द्वारा ऐसे कदम उठाए गए जिनके तहत बुरे कदम थे वो और उनका प्रभाव इस गवर्नमेंट ने ठीक किया है। मतलब और इसी पे जो कांग्रेस के प्रेसिडेंट हैं मल्लिकार्जुन खड़गे, उन्होंने उसी दिन जिस दिन अनाउंसमेंट किया निर्मला सीतारमण ने, उन्होंने उसी दिन अनाउंसमेंट कर दिया कि हम black paper लेकर के आए। मतलब मीडिया काफ़ी माहौल बनाया गया काफ़ी अच्छी तरह से, मतलब आपस में छीना झपटी होने लग रही है। बिल्ली वाला खेल देखा है, मतलब वो कुछ लेके आएंगे, हम भी कुछ लेकर के आएंगे, ऐसे ही तो यही तो लोकतंत्र है।
सही पकड़े हैं।
तो उसके अंदर क्या है, उन्होंने सरकार की कमियां गिना दी कि सरकार रोजगार देने में विफल है और रोजगार देने में विफल है, वुमेन सेफ्टी को लेकर के, महंगाई को लेकर के कई सारे उन्होंने आंकड़े बताए। उसी में से एक शॉकिंग आंकड़ा मुझे लगा जो आपको भी चौंक जाएंगे जान करके, वो आंकड़ा ये उन्होंने बताया वो ये था कि पिछले दस सालों में 2014 से लेकर के 2024 तक बीजेपी गवर्नमेंट ने 411 एमएलए को खरीदा है। मतलब ऐसा तो नहीं कहना चाहिए, मतलब अपने खेमे में किया है। मतलब जैसे आ,
क्या साबित करना चाहता है तू? क्या साबित करना चाहता है तू?
पहले मध्य प्रदेश के अंदर किसकी सरकार थी? कांग्रेस की। इससे पहले, इस टर्म से पहले, लेकिन कांग्रेस की एक साली सरकार नहीं, उसके कुछ विधायकों को आ, मतलब उलट फेर करके उनको खरीद लिया गया, पैसे दिए गए हों, कुछ भी किया गया हो, लेकिन उनके फेवर में आ गए वो। ऐसे ही कई जगह पर सरकार गिराएगी, कर्नाटका के अंदर, गोवा के अंदर, मध्य प्रदेश के अंदर और बिहार के अंदर, ऐसे कई सारी स्टेट हैं। अब चार सौ ग्यारह एम एल ए कोई छोटी बड़ी संख्या नहीं है, लेकिन अब चार सौ ग्यारह एम एल ए को महाराष्ट्र के अंदर सरकार गिराई गई थी बीजेपी ने, जो उद्धव ठाकरे गुट के कुछ सांसदों को टोला था, मतलब इस तरह से अब मैं आपके साथ में क्यों जाऊंगा? यहाँ पे तो बंदर बंदरिया का भी नाचता है ना, तो वो पैसे के लिए नाचता है। बंदर जब हमको खेल दिखाने आता है मदारी, तो वो भी जब उस बंदरिए को नचाता है तो वो पैसे के लिए नचाता है। और जब एमएलए एक पार्टी में से, जो पहले से ही उनकी पहली पार्टी है, जैसे महाराष्ट्र का एग्जाम्पल लें तो वो शिवसेना के साथ में थी, जब वो बीजेपी के साथ में शिफ्ट हुए तो उनको कुछ लालच दिखाया गया होगा, वो लालच किसी भी चीज़ का हो सकता
इस सज्जन को क्या तकलीफ है भाई, क्या तकलीफ है इनको?
है। लेकिन पब्लिक को ये डायरेक्टली ये बातें थोड़ी बताई जाती हैं, मीडिया उनके साथ में ऐसे मीडिया क्वेश्चन करनी चाहिए, लेकिन मीडिया क्वेश्चन नहीं करता। जो करप्ट लीडर है, जो अपोजिशन का आरोप ये लगता है, जो जितने भी करप्ट लीडर हैं, जो भ्रष्टाचारी नेता हैं, उनको ईडी के तहत उनको सताया जाता है कि आपके पास में सेंट्रल एजेंसियों की जांच की जाएगी। इसी के डर से वो बीजेपी की तरफ भागने लगते हैं। वो कुछ पैसे का भी मोह जाल दिखाया जाता है और वो उसमें फंस जाते हैं, वो फंस करके उस पार्टी को तोड़ देते हैं और तोड़ करके उस बीजेपी से हाथ मिला लेते हैं। दूसरी इस सेगमेंट में खबर है वो है लद्दाख से। लद्दाख को दरअसल धारा 370 जब से जम्मू एंड कश्मीर के अंदर से हटाई गई है, तो जम्मू एंड कश्मीर और लद्दाख को दो अलग केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया है। हमारे कुछ ऐसे व्यूअर्स हैं उनको ये नहीं पता रहता केंद्र शासित प्रदेश और राज्य में क्या अंतर रहता है। दरअसल केंद्र शासित प्रदेश में सीधा प्रेसिडेंट रूल करता है, मतलब राष्ट्रपति वहाँ का शासन करता है। और जो आ, को, कोई भी राज्य है जैसे उत्तर प्रदेश, बिहार, यहाँ की जो एक हमारी एक असेंबली रहती है, हमारी एक विधानसभा रहती है, वो उसके रिलेटेड कानून बनाती है। स्टेट रिलेशन में जो राज्य से संबंधित उसकी पुलिस कंट्रोल में रहती है, हेल्थ का उनके राज्य के कंट्रोल में रहता है, मैरिज, लैंड, वाटर, जितने भी इशू है, लोकल इशू है जो अंडर में काम करते हैं, स्टेट उन पर नया कानून बना सकती है, लेकिन उस पर पार्लियामेंट कोई हस्तक्षेप नहीं करेगी जो देश की संसद है। लेकिन जो केंद्र शासित प्रदेश है वहाँ पर डायरेक्ट पार्लियामेंट कानून बनाती है, राष्ट्रपति कानून बनाता है। तो लद्दाख को एक यूनियन टेरिटरी बना दिया गया, मतलब केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया। वहाँ के जो पहले पांच एमएलए एमपी आते थे member of parliament Jammu and Kashmir से, चार तो जम्मू एंड कश्मीर को दे दिए गए, एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बचा है वो लद्दाख का। उनको केवल एक ही सांसद मिला। एक सांसद थे वो कुछ नहीं है, वो कहते हैं कम से कम हमको दो सांसद मिलने चाहिए और हमको सिक्स शेड्यूल के अंदर, अब सिक्स शेड्यूल के अंदर लद्दाख को प्रोटेक्शन मिलना चाहिए। सिक्स शेड्यूल का क्या मामला है कि जो भी भारतीय संविधान के अंदर नॉर्थ एंड ईस्ट जो पूर्वोत्तर के राज्य हैं उनको देखते हुए वहाँ पर छोटी छोटी मोटी जनजातियाँ हैं। अब जनजातियों को मिलाने के लिए उनके नियम, धर्म, कानून फानून अलग है, वो भारत के संविधान उन पर थोपा थोपा नहीं जा सकता, उनके अलग उनके अकॉर्डिंग चलना पड़ेगा। तो उनको ऐसी जनजातियों को देखते हुए भारत सरकार के संविधान में ये पहले से ही प्रावधान कर दिए गए हैं कि उनको उनको सिक्स शेड्यूल के अंदर रखा जाएगा, तो वो अपनी पैरेलल गवर्नमेंट चलाएंगे यूनियन के तहत और अपने नियम कानून वो अपनी जो कस्टम है, ट्रेडिशन है, उनकी प्रथाएं चली आ रही है, रीति रिवाज चलती आ रहे हैं, उसके अकॉर्डिंग बना सकती है। लेकिन लद्दाख इसी चीज़ की मांग कर रहा है। लद्दाख कहता है कि मेरा हाल भी हसदेव के छत्तीसगढ़ जंगल के तहत जिस तरह से वहाँ पे कटाई की जा रही है पेड़ों की, कोई सुन भी नहीं रहा है। तो मुझे, लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट ने पहले भी उनसे वादा किया था कि हम आपको सिक्स शेड्यूल में, लेकिन सिक्स शेड्यूल के अंदर दूसरी खबर इस सेगमेंट में आती है वो उत्तराखंड से। उत्तराखंड की जो लेजिस्लेटिव असेंबली है वहाँ की विधायिका है वो उसने उन्होंने एक कानून पारित कर दिया है, वो है यूनिफॉर्म सिविल कोड। मतलब भारतीय संविधान के अंदर जो डीपीसीसी है, राज्य के नीति निदेशक तत्व है, उनके अंदर कहा गया है कि पूरे देश के अंदर एक कानून, समान कानून होना चाहिए। लेकिन इसी को देखते हुए भारत के अंदर इतनी डाइवर्सिटी है, इतनी विविधता है कि जो आप तमिलनाडु के मुसलमान को देखे हुए, जम्मू कश्मीर के मुसलमान को देखे हुए, आप उत्तर प्रदेश के हिंदू को देख लो और नीचे स्टेट में जाकर के साउथ दक्षिण भारत के हिंदुओं को देख लो, तो उनके पी खान पीन रहन सहन में ज्योग्राफी के अकॉर्डिंग, भूगोल के अकॉर्डिंग उनके सब अलग अलग सिस्टम है। तो इसी को देखते हुए तत्काल आज़ादी के बाद में ऐसे कानून नहीं बनाएंगे, लेकिन उत्तराखंड ऐसा पहला स्टेट बन गया है जिसने यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू कर दिया है। यानी कि सबके मैरिज से रिलेटेड, ब्याह शादी और जंगल जमीन उससे रिलेटेड सभी धर्मों के लोगों के लिए बरा, बराबर कानून राज्य बनाएगा। जैसे पोलोगैमी का एक उसके अंदर प्रावधान है कि जीवन में हर व्यक्ति अगर उत्तराखंड का निवासी है केवल वो एक ही शादी कर सकता है। लिविंग रिलेशनशिप ये यूरोप की मान मानसिकता है, यूरोप के अंदर ऐसे कंसेप्ट, लेकिन अब इंडिया में भी, भारत में भी ये तेज़ी से ग्रोथ कर रही है। मतलब आप यूँ समझिए कि दो कपल्स, मतलब एक लड़का एक लड़की बिना शादी किए हुए साथ में रहते हैं, उनका बच्चा भी हो जाता है, तो उसको लिविंग रिलेशनशिप कहते हैं। तो इसके लिए सरकार ने जो उत्तराखंड की है उन्होंने एक कानून पारित किया है। उन्होंने कहा है कि आपको रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा उत्तराखंड के अंदर और एक महीने पहले, एक महीने के अंदर अंदर रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा। अगर ऐसा नहीं किसी ने कर पाया, कोई लिविंग रिलेशन में रह रहा है और ऐसा नहीं करवाया, तो आपको तीन तीन महीने की जेल भी हो सकती है और आप पर जुर्माना भी लग सकता है। की बात करें तो वहाँ पे दंगे भड़क गए। एक उत्तर उत्तराखंड के अंदर एक जिला है हल्द्वानी। हल्द्वानी के अंदर क्या आता है कि एक इलीगल मस्जिद को हटाने के लिए बुलडोजर पहुंच जाता है, क्योंकि बीजेपी के जो स्टेट सिंबल बन चुका है वो बुलडोजर, बुलडोजर के बना हर एक राज्य में बुलडोजर आता है। मुझे तो लगता है कि बीजेपी को कमल को हटा करके बुलडोजर को लगा देना चाहिए अपनी साइन के सिंबल के रूप में। मजाक था।
गजब बेइज्जती है।
दरअसल जो बुलडोजर वहाँ पे मस्जिद को हटाने के लिए पहुंचता है, इलीगल हो कुछ भी हो, लेकिन जो मुसलमान लोग हैं उन पर पत्थरबाजी करना स्टार्ट कर देते हैं ऑफिशियल से। ये भी गलत है, उनके उनके द्वारा कदम उठाए गए तो जो सीएम है उन पर तत्काल एक्शन लेते हैं। अब ये दंगा कितनी तेज़ी से भड़कता है, कितने आ, ये जो आ, दंगे हैं हिंदू मुसलमान के नाम पे, धर्म के नाम पे कितनी तेज़ी से भड़कते हैं, तो ये तो आने वाले वक्त में पता चलेगा या यही शांत हो जाता है। मतलब जो भी इस तरह का माहौल क्रिएट किया जाता है तो मुझे ये समझ में नहीं आता कि जब इलेक्शंस आते हैं नज़दीक तो ऐसा तभी क्यों किया जाता है। मीरा रोड पे जो दंगे हुए थे हिंदू मुसलमान के बीच में, उत्तराखंड के अंदर, यूपी के अंदर राम मंदिर बनाया गया, ज्ञानवापी मस्जिद में उसमें अंदर पूजा करने का वो दे दिया गया, अनुमति दे दी गई हिंदू पक्ष को। मतलब आपके पास में इलेक्शंस आती हैं तभी हिंदू हिंदू और मुसलमान के नाम पे आप बांटने लगते और इस तरह का माहौल क्रिएट करते हैं कि हिंदू खतरे में, मतलब भाई साहब गजब हो गया, इतने सालों से हिंदू खतरे में नहीं है, अब बीजेपी गवर्नमेंट के आते ही हिंदू खतरे में हुआ।
बात तो सही है। <laughs> दौड़ना तो पड़ता है।
ये बीजेपी का जो स्टेट सिंबल है, मैं आपको एक बात बता दूं, कैमरे के ऑप्शन होनी चाहिए, लेकिन ये कैमरे पे भी बता देता हूँ। दरअसल जो बीजेपी का जो एक तरह से कोर बैंक है, मतलब कोर आइडियोलॉजी है, जो उसकी विचारधारा है, वो है हिंदू धर्म। मतलब वो सारी जातियों को लेकर के एक जो मेजोरिटी में है, सबसे ज़्यादा जनसंख्या बहुसंख्यक है, वो हिंदू धर्म को टारगेट करने लगते हैं। लेकिन इससे फ़ायदा होता है कांग्रेस और रीजनल पार्टी को, जो क्षेत्रीय पार्टियाँ हैं, समाजवादी, बीएसपी, आरजेडी और कई सारी ऐसी क्षेत्रीय पार्टियाँ हैं, तो उनको नुकसान होता है क्योंकि हिंदू वोट उनके साथ में पड़ जाएगा। उनको ये साथ में लेकर के चलती है मुसलमानों को और कहती हैं कि जो अब मुसलमानों से तो ये चुनाव नहीं जीत सकती, केवल बीस परसेंट जनसंख्या है, लेकिन ये बात फिर लोगों को आपस में ये भी बांटना शुरू करते हैं जाति के नाम पर।
लो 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 सुना क्या? ये भी मेरी गलती है।
नहीं भाई मेरी गलती है।
नहीं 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 मेरी गलती है। नहीं बाबा नहीं मेरी गलती है यार।
rahul gandhi ने उड़ीसा के अंदर ये अनाउंस कर दिया है कि जो नरेंद्र मोदी हैं वो जनरल कास्ट से बिलोंग करते हैं। दरअसल जो नरेंद्र मोदी है वो तेली कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं और दो हज़ार दो हज़ार के अंदर इस तेली कम्युनिटी को ओबीसी का स्टेटस का दर्जा प्राप्त हुआ, लेकिन उससे पहले इसको जनरल कास्ट के अंदर, जनरल कैटेगरी के अंदर तेली कम्युनिटी आती थी। दो हज़ार के अंदर सेंटर में भी बीजेपी की गवर्नमेंट थी और गुजरात के अंदर भी बीजेपी की गवर्नमेंट थी। तो इसको लेकर के वो कहते हैं कि प्रधानमंत्री तो हर जगह यही इस्तेमाल करते हैं, मैं ओबीसी माँ का बेटा हूँ, ओबीसी माँ का बेटा हूँ, ये ओबीसी का अपमान है, इनके स्पोक्स पर्सन हर जगह यही कहते पड़ते हैं। मतलब ये बंदर बांट जो राजनीति के अंदर चलता है कि ओबीसी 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 को कुछ नहीं मिल पाता, इसी के ऊपर राजनीति होती है और ओबीसी के नाम पे इस तरह की राजनीति के इस देश के नई नई समस्याएं उभर करके आ रही हैं, उन पर कोई बात नहीं करता। तो ये तो पॉलिटिक्स है, खैर इसको छोड़ो। हम अपनी वीडियो को दूसरे सेगमेंट पब्लिक के अंदर बा, बात एंटर करते हैं। पब्लिक के अंदर हम पब्लिक इशू के बारे में जानेंगे कि जनता की क्या उम्मीद है, जनता में क्या होने लग रहा है, क्या हलचल मची हुई है, इसके बारे में बात करेंगे। तो पब्लिक के अंदर सबसे बड़ी खबर आई है वो मध्य प्रदेश के अंदर एक जगह है हरदा के अंदर जो भटकना बनाने की कंपनी है उसमें आग लग जाती है, फायर क्रैकर्स में आग लग जाती है। आग लगती है मतलब यार जो एक मूवी में सीन है ना उसी तरह से, मतलब लापरवाही तो कुछ भी रही होगी, लेकिन इसकी वजह से जो मजदूर लोग हैं उनकी जान चली जाती है और कई सारे लोग घायल हो जाते हैं, आग से झुलस जाते हैं। इस लापरवाही का नतीजा ये होता है। अब आप कहेंगे कि किसी के लिए इसके लिए दोषी कौन है? इसके लिए दोषी है जो मध्य प्रदेश के अंदर आई हुई सरकार है। सरकार है मतलब जो विधायिका के, जो विधायिका के अंदर जो सरकार गवर्नमेंट है स्टेट के अंदर, जो आ, मतलब आपके अंदर एक रिपोर्ट रिलीज रिलीज होती है जिसमें पिछले सत्ताईस सालों से फायर स्ट्रक्चर बनाई नहीं है मध्य प्रदेश के अंदर, पुराना ही फायर स्ट्रक्चर काम कर रहा है। यानी कि जो आग जो कर्मी है ना, जो फायर कर्मी है, उनके लिए कोई नया कानून बनाई नहीं।
जब ये सत्ताईस पहले कानून, सत्ताईस साल पहले ये कानून बनाया गया था तो ये ये सोच करके माना, बनाया गया था कि एक शहर की जो रेडियस है, मतलब उसको लंबाई है उसकी दस किलोमीटर तक भी रहेगी और उसके अंदर इसी के, उसी के अनुमान के तहत जो स्टेशन, फायर स्टेशन बनाए गए थे। लेकिन अब शहर की सत्ताईस साल के अंदर उनका रेडियस बढ़ चुका है, उनकी लंबाई बढ़ चुकी है और ये पैंतालीस किलोमीटर तक इनका रेडियस मिल चुका है। तो इस बढ़ते हुए रेडिएशन के साथ में ही नया कोई ऐसा फायर स्ट्रक्चर नहीं बनाया गया है। तो अब <clears throat> अब इस सीधी उंगली उठती है जो स्टेट गवर्नमेंट है वहाँ की। स्टेट गवर्नमेंट ने आपको ये जानकर के हैरानी होगी, बीस हज़ार लोगों पर केवल एक ही फायर कर्मी है, यानी कि बीस हज़ार लोगों पर केवल एक ही फायर कर्मी है। पिछले पंद्रह पिछले पंद्रह सालों से फायर कर्मियों की भर्ती नहीं हुई है, यानी कि पुराने ही लोग काम करने लग रहे हैं। दूसरी खबर इसके अंदर सेगमेंट के अंदर आती है वो आप लीडर, मतलब आम आदमी पार्टी के जो लीडर है अरविंद केजरीवाल। अरविंद केजरीवाल भी इस वक्त पर काफ़ी गेम खेलने लग रहे हैं, यानी कहते कुछ है करते कुछ और है। ये सारे फोटो में नेता दिख रहे हैं, इन्हीं के साथ में केजरीवाल भी। मतलब ये इस ये सोच करके यूनाइट हुए हैं कि हम आपको बचाएंगे, जनता खतरे में, लोकतंत्र खतरे में। कोई खतरे में भैया, खतरे में है, मतलब जो पॉलिटिकल पार्टियां हैं वो मिसयूज करती हैं पावर को, लेकिन इतना नहीं है। ये कहते मंच पर खड़े होकर के कुछ है, लेकिन खुद बचने के लिए यूनाइट इसलिए होते हैं, इकट्ठे इसलिए होते हैं, अगर एक एक रहेंगे तो मार दिए जाएंगे, इसलिए सारे इकट्ठे होकर के बोलने लगते हैं, बोलते हैं, इसलिए ये सारे मिल मिल के अपनी इंटरेस्ट, अपनी पार्टी और अपना सब बचाने के लिए लड़ रहे हैं। अब नीतीश कुमार जो सुशासन बाबू कहते हैं, फिलहाल उनको लोग पलटू राम कहते हैं, वो देखो पहले बीजेपी में थे, बीजेपी से आरजेडी में आए, आरजेडी में से फिर बीजेपी में आ गए, अब RLD के साथ में होने लग रहा है। RLD जो राष्ट्रीय लोकदल पार्टी है ना, उसके अब प्रधानमंत्री ने एक नया गेम स्टार्ट कर दिया है। जो इंडिया अलायंस बनाया था उनको सिक्स छक्के लगाने लग रहे हैं भाई साहब।
पता है ना आप सबको? नहीं पता है, कहां पता है? हाथ ऊपर करो किसको पता है।
छक्के के साथ में, छक्के में बॉल बनाई है वो भारत रत्न की। भारत रत्न जिसको जिसकी झोली में डालते हैं। नीतीश पार्टी, हर एक पार्टी का एक अपना ब्रांड एम्बेसडर होता है। जो नीतीश की पार्टी कर्पूरी ठाकुर सामाजिक न्याय के योद्धा, उनको भारत रत्न दिया, नीतीश को खींच लिया। अब उत्तर प्रदेश के अंदर भारत रत्न दिया, RLD को खींचने की मीडिया के अंदर हलचल तेज हो गई कि RLD जाने वाली है, मतलब कुछ भी यार। तो इस तरह से नीति जो हमारी, खैर हम अपने मुद्दे पे फोकस करते हैं। अरविंद केजरीवाल को ईडी ने पांच बार सम्मन भेज चुका है, मतलब उनको बुलाया है भाई, लिक्विड के जो आपने शराब का घोटाला किया है दिल्ली के अंदर से, उसको बुलाया गया है, पांच बार नोटिस भेज दिया, आ जाओ आ जाओ, लेकिन जाते ही नहीं है। अब उन्होंने केस कर दिया है दिल्ली कोर्ट के अंदर। अब कोर्ट के अंदर केस हुआ है तो पुलिस उनको पकड़ कर ले जाएगी, फिर कहेंगी जनता से देखो हमको जेल में डाल दिया, ये लोकतंत्र का देखो किस तरह से मिसयूज हो रहा है। भाई आपने घोटाला किया ही नहीं है, आपको लगता है कि मैंने, हाँ, जो बहुमत की पार्टियां हैं वो ईडी के साथ में खेल खेलती हैं। मतलब <laughs> मैंने आपको पहले भी बताया कि जो सेंट्रल एजेंसी है उनका मिसयूज किया जाता है, लेकिन आपको पास में भेद आ गए, आप तो जा सकते हैं। ये जनता को बेवकूफ़ बनाने का काम क्यों करते हैं? इसी तरह सीनियर कांग्रेस लीडर हैं जो आ, बजट में जो रिप्लाई में वो बजट के रिप्लाई में कहते हैं कि एनडीए की परफॉर्मेंस नो डेटा अवेलेबल, मतलब कहीं तक इनकी बात मुझे सही लगती है। जो पुअर्स है, जो हमारे गरीब गरीब लोग हैं, महिलाएं हैं और जो यूथ है, फार्मर्स हैं। दरअसल पुअर्स के जो गरीब लोग हैं उनके साथ में दिक्कत क्या है कि हर एक गवर्नमेंट पिच बना करके गेम खेलती है, गेम खेलती है, बड़े बड़े डेटा दिखाई नहीं देते। अगर ग्राउंड लेवल पर आकर के देखेंगे तो कोई चीज़ होती दिखाई नहीं देती है। मतलब ये बात इनकी तीसरी सबसे बड़ी खबर है वो W H O World Health Organization ने एक रिपोर्ट जारी की है, global health burden on cancer. Cancer के ऊपर ये रिपोर्ट बनाई गई है। मतलब 2022 में कितने लोग कैंसर से पूरी दुनिया में इफेक्ट हुए, तो आपको 2 करोड़ लोग 2022 में कैंसर से अफेक्टेड हुए, जिसमें 90 लाख लोगों की जान जा चुकी है। भारत के कॉन्टेक्स्ट में भारत की बात करें तो 14 लाख नई केसेस आए कैंसर के और 9 लाख लोगों की मौत हो गई। दरअसल जो कैंसर हमारे शरीर के अंदर फैलता है, जो हमारी बॉडी छोटे छोटे यूनिट्स कैसे से बची है, सेल से। मतलब जब एक सेल इतने सारे, अब सबको अलग अलग काम बताए गए हैं, सबका एक जैसा साइज है, मतलब अलग अलग साइज है, छोटे छोटे साइज है, लेकिन एक सेल उसमें से बदतमीजी करने लगता है। बदतमीजी क्या करने लगता है, वो अनकंट्रोल तरीके से बढ़ने लगता है। यानी कि हम हैं, जैसे गवर्नमेंट कहती है ना, बीजेपी जिस तरह से एक्सपेंस करती है, जो चंडीगढ़ के मेयर के इलेक्शन में मतलब जो मिसयूज किया है पावर का, कोई भी पॉलिटिकल पार्टी है वो मिसयूज तो करती है। जो जो आ, मतलब सुप्रीम कोर्ट का भी फैसला आता है, ये ये आपको भालू दिख रहा है ना, भालू इस तरह से देख रहा है ऊपर को, ये मतलब ये, ये प्रिसाइडिंग ऑफिसर है, इसको जिस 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 दिन इसने अपनी पोस्ट के लिए अप्लाई किया था इन लोगों ने, तो उनको एक एथिक्स नाम की एक चीज़ पढ़ाई जाती है, नैतिकता, वो खो चुकी है, पता नहीं कहाँ खो डाल के आ गए हैं ये। लोकतंत्र की हत्या इस तरह से करने लग रहे हैं। खैर हम तो अपने मुद्दे पर फोकस करते हैं। दरअसल जो एक बदतमीजी करने लगता है, एक्सपेंड करने लगता है कि हम ही हैं बस बादशाह,
भूल गई। ए, ए, सुन सुन इधर बेटे बात सुन।
तो जब वो फटता है ना तो सभी को बेकार कर देता है, उसी को कैंसर कहते हैं। जब वो फटता है तो आदमी की मौत हो जाती है। जब तक तो अगर उसको अर्ली स्टेज में ही पकड़ लिया जाए जो अफेक्टेड है तो उसको इलाज किया जा सकता है। तो जो कैंसर है ना, कैंसर पे आ, केंद्र सरकार ने कई सारी पॉलिसी बनाई, उसी में से एक है आयुष्मान भारत स्कीम के तहत किसी भी व्यक्ति को कैंसर के इलाज की सुविधा दी जाती है। एक वैक्सीन बनाई गई है जो सर्वाइकल कैंसर से लड़ती है, यानी कि जो <clears throat> सर्वाइकल कैंसर क्या होता है भाई साहब, मैं आपको हिंदी में समझाता हूँ। बात यह है कि जो गर्भाशय महिला औरतों के अंदर काफ़ी औरतों की डेथ होती है वो सर्वाइकल वो सर्वाइकल कैंसर की वजह से, यानी कि गर्भाशय में कैंसर होता है, उसी के लिए भारत ने पहली इंडिजीनियस मतलब स्वदेशी वैक्सीन बना करके तैयार कर ली। मतलब लोग भी, हमारे साइंटिस्ट भी इसमें साथ दे रहे हैं लोगों को अत्यधिक बचाने के लिए। और ये, ये शॉकिंग है कि आने वाले समय में दस पाँच साल में ये संख्या डबल होने वाली है कैंसर से अफेक्टेड लोगों की, तो इससे बचाने के लिए। और और रिसेंटली एक खबर आई थी जो कार टी सेल थेरेपी है उसको मंजूरी दे दी गई है भारत के अंदर। जो अथॉरिटी है ना, जो कोई भी दवाई बनाता है तो ऐसे थोड़ी किसी को लगा देगा, एक जांच करने वाली अथॉरिटी रहती है, वो उसने मंजूरी दे दी। अब इसके अंदर होता क्या है, जो टी सेल्स है, जो टी सेल्स जो होते हैं, जो वाइट ब्लड सेल्स का एक टाइप है जो बचाती है हमको, जो कैंसर होता है ना कैंसर, उनको कैंसर से अफेक्टेड जो सेल्स हैं उनको पकड़ पकड़ के मारते हैं भैया ये।
तो उन्हीं को पकड़ करके वैज्ञानिक क्या करते हैं जो टी सेल्स को निकालते हैं हमारी बॉडी में से, मतलब उनकी अमाउंट कम हो जाता है, इनका जो काम करना बंद कर देते हैं, उनके अंदर कुछ जेनेटिकली मॉडिफाई कुछ काट काट छांट करके वो दोबारा बॉडी में डाल देते हैं और फिर ये फार चालू करते हैं। पबजी में जो खेलते हैं ना, बंदूक से उड़ाने चालू करते हैं कैंसर सेल्स को। तो इस पर एक माइन्यूटेड एक वीडियो बनाई है मैंने नैनो टेक्नोलॉजी पे, इसी के तहत जो इनको काट छाट की जाती है, तो इस वीडियो को आप देख सकते हैं लिंक डिस्क्रिप्शन में। हम अब वीडियो के तीसरे सेगमेंट पे एंटर करते हैं, वो पॉलिसी। पॉलिसी के अंदर क्या होने लग रहा है, जो मतलब सेशन चल रहा है बजट सेशन, उसके अंदर गवर्नमेंट नई नई बिल लेकर के आ रही है और अपोजिशन पर क्लेम करने लग रहा है और सरकार अपने फायदे गिनाने लग रही है, लेकिन देश की मीडिया सरकार के पक्ष में काम करने लग रही है। अपोजिशन से क्वेश्चन करते हैं, सरकार से क्वेश्चन नहीं करती। आप देख सकते हैं
मतलब सनातन के खिलाफ देश में आंतरिक षड्यंत्र तो चल रहा है।
कल का जो अतीत का कायर हिंदू था वो मुसलमान बना और आज का कायर हिंदू आने वाले दिनों में मुसलमान बनने के लिए तैयार रहे।
दो हज़ार सैतालीस भारत इस्लामिक स्टेट।
इस तरह का इतना बुरा हाल है, तभी तो ये चैनल चालू किया है। इस चैनल को आप सब्सक्राइब तो कर ही सकते हैं यार, मतलब आप वीडियो पूरा देखिए, मतलब इससे क्या होता है ना, यूट्यूब आगे वीडियो को देखता है, आप देखते ही नहीं है तो वो वीडियो पेंडिंग में डली रहती है, पेंडिंग में डली रहती है, हमारा फायदा नहीं हुआ, हम भी बेरोजगार हो जाएंगे यार। एक टॉम टॉम का ट्रैफिक इंडेक्स जारी हुआ है, एक एजेंसी ने टॉम टॉम ट्रैफिक इंडेक्स लगा रहा है। इस इंडेक्स के अंदर हर एक देश के अंदर तीन सौ सतासी देशों के अंदर पचपन सिटीज को लिया गया है, शहरों को लिया गया है। मतलब इसके अंदर दिखाया गया है कि आपके जाम के अंदर कितनी घंटे वेस्ट हो जाते हैं, किस शहर के अंदर जाम का जो सिस्टम है कितना बुरा है, मतलब कितनी इतनी बुरी पॉलिसी है, जाम ज़्यादा लगता है जिस शहर में। तो भारत के दो शहरों ने इसमें टॉप किया है, बेंगलुरु और पुणे। बेंगलुरु का छठवें नंबर पे और पुणे सातवें नंबर पे, और दिल्ली और मुंबई भी इस लिस्ट में शामिल है, वो भी पीछे नहीं रहते। मतलब यहाँ पे इतना जाम लगता है ना, मैंने एक रिपोर्ट देखी है, इस रिपोर्ट के अंदर आप बेंगलुरु के अंदर अगर ऑन एन एवरेज एक इंडियन की बात करेंगे, वो छः से सात दिन हर साल के अंदर जाम में फंस करके बर्बाद कर देते हैं। भाई एक तो तीन सौ पैंसठ दिन होते हैं, उसमें से हमारी एज कार्बन डाइऑक्साइड कई सारी पॉल्यूशन की वजह से कम होती जा रही है और ट्रैफिक में फंस के भी हमारी ज़िंदगी कम घटती जा रही है। तो इस घटने के लिए अगर बेंगलोर की एक रिपोर्ट में माने तो ऑन एन एवरेज हम छः करोड़ घंटे सारे लोग मिल करके बर्बाद करते हैं काम करने के, जिससे घाटा सैंतीस बिलियन सैंतीस बिलियन रुपए का घाटा होता है सरकार को। इससे काम कर सकते थे वो पैसा कमा।
कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर।
दूसरी खबर है कामाख्या टेम्पल कॉरिडोर, जो कि इक्यावन जो शक्तिपीठ है ना, जो वो उसी में से एक कामाख्या शक्तिपीठ है जो असम के अंदर है। असम के अंदर एक टेम्पल है, उसमें नरेंद्र Modi ने अपने पैसे कुछ दिए हैं, फंड दिए हैं सेंट्रल के, जो वहाँ पे मंदिर का जो प्रोजेक्ट है, जो कॉरिडोर है, उसको विकसित किया जाएगा। प्रधानमंत्री भी काफ़ी बड़ी पिच खेलने लगे। तीसरी सबसे बड़ी मेरे अकॉर्डिंग वो खबर है, वो फाइनेंशियल फेडरेशन को लेकर के दिक्कत आ रही है। दरअसल बात क्या है, जो बजट आया ना उसके अंदर सरकारों को केंद्र सरकार पैसे देती है। अब पैसे देती है मतलब आप समझिए आसान भाषा में, जो भारत के अंदर जो शासन चलते हैं ना, जो राज्य और केंद्र है दो का कुछ की अलग अलग ड्यूटी दी गई।
मतलब स्टेट लिस्ट, राज्य सूची है, केंद्र सूची है और कंकरेंट लिस्ट है, जिसमें अंदर दोनों कानून बना सकते हैं। अब भैया पुलिस को पैसे देने के लिए राज्य सरकार भी खर्च करती है, उसको भी कई सारे अपने अपने राज्य में काम करने, तो इसके लिए हम आ, से जो राज्य सरकार है वो केंद्र सरकार के ऊपर देखती है कि भैया हमको पैसे दो। केंद्र सरकार क्या करती है कि हमारे यहाँ से टैक्स को इकट्ठा करके ले जाती है, हर एक राज्य के अंदर से लाती है। जो भी आ, मतलब इस टैक्स के अंदर भी काफ़ी बंटवारे कर रखे हैं कि जो इनकम टैक्स है, अब बिजनेस टैक्स है, सरचार्ज टैक्स है और पर्सनल टैक्स है, जितने बड़े बड़े टैक्स हैं ना, कॉर्पोरेट टैक्स है, उसको केंद्र सरकार इकट्ठा करके ले जाएगी। मतलब दवा दारू टैक्स, दवा दारू टोल, ये छोटे मोटे टैक्स को राज्य सरकार ही वसूल करके अपने पास ही रख लेती है। ये कानून बना रखा है कि जितना हम पूरे भारत में पैसा इकट्ठा किया है उसका बयालीस परसेंट हम राज्यों को लौटा देते हैं, यानी कि राज्यों के विकास के लिए वापस कर देते हैं। लेकिन इसके ऊपर एक फाइनेंशियल कमीशन बनाया जाता है कि अब लड़ाई इस बात की होती है कि किस किस राज्य को ज़्यादा पैसा देना चाहिए। आप कहेंगे कि सब में बराबर बांट दो भाई, अट्ठाईस राज्य और आठ केंद्र शासित प्रदेश है, सब में बराबर बांट दो, लेकिन ऐसा नहीं है। मतलब अगर आप पॉपुलेशन वाइज में देखेंगे तो यूपी तो बहुत बड़ा है, गोवा छोटा सा है, सिक्किम छोटा सा है, या और नॉर्थ ईस्टर्न जो स्टेट है वो छोटे छोटे हैं। लेकिन ये प्रॉब्लम आती है साउथ इंडिया से। साउथ इंडिया के अंदर उनको तो पहले ही ऑलरेडी ज़्यादा मिलता है, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट, उनके पास में कमाई का कोई स्रोत नहीं है। नागालैंड एक राज्य के रूप में कल फेल हो जाएगा अगर सेंट्रल उसको पैसा देना बंद कर दी तो, मतलब इस तरह से रिटर्न करना बंद कर दी, उसको काफ़ी स्पेशल विशेष राज्य का दर्जा दे, दे रखा है कई सारे राज्यों को जिनको ज़्यादा पैसा दिया जाता है। मतलब इशू कहाँ आता है इसको समझते हैं भाई। खैर ये काफ़ी लंबा टॉपिक है, मैं इस पर अलग से वीडियो बना दूंगा। अ, मतलब इशू ये है जो जिन राज्यों में नॉन बीजेपी गवर्नमेंट है, जिनमें मतलब बीजेपी का शासन नहीं है, उनके लिए उनका आरोप ये है कि बीजेपी उनके पास में कम पैसा देती है, मतलब उनके राज्यों को कम पैसा देती है। अब ये कर्नाटका के अंदर से इशू उठता है, केरला के पिनराई कम्युनिस्ट पार्टी के लीडर हैं वो इसका नेतृत्व कर रहे हैं और कई सारे जंतर मंतर पर आकर के प्रोटेस्ट करने लगते हैं कि भैया हमको पैसा दो, मतलब हमको पैसा कम दिया जाता है, बिहार और उत्तर प्रदेश जैसे राज्यों को ज़्यादा पैसा दिया जाता है। तो आ, मतलब इस तरह का होता है, मतलब इलेक्शन से पहले पार्टियां चाहती हैं जो मतलब केंद्र सरकार है वो चाहती है जो सत्ता है वही बन जाए, तो इसलिए वो उनका पैसा कुछ दबा भी लेते हैं। इसके अंदर पॉलिटिक्स के बिना तो कुछ चलता नहीं है, जैसे सब्जी तड़के के बिना अच्छी नहीं लगती ना, पॉलिटिक्स राजनीति में भारत के अंदर राजनीति के बिना कोई भी एक्शन नहीं होता है। तो इसी
आप ये बताओ कि मायावती के साथ हो या कांग्रेस या बीजेपी?
हम निष्पक्ष, हम किसी के साथ नहीं है।
खाओ माँ कसम।
अरे इसका।
के अंदर आ, लोग आ, आपस में वो प्रोटेस्ट करने लगे हैं कि भैया हमको पैसा दो ज़्यादा, तो आ, ये आगे निर्णय होगा, ये फाइनेंशियल कमीशन बना करके आप उसमें मिल बांट करके अगर मिलजुल करके फैसला कर दिया जाए तो अच्छी बात होगी। सबसे बड़ी समस्या आती है वो सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम, मतलब जो केंद्र की स्कीम चलती है ना, केंद्र सरकार कई सारी योजना चलाती है, पीएम जनधन योजना, किसान सम्मान निधि योजना और राशन फ्री में बांटती है केंद्र सरकार। तो राज्य सरकारों का मेनली आरोप जो रहता है, जो नॉन बीजेपी गवर्नमेंट है ना, जिनके अंदर दूसरे सीएम बैठे हुए हैं, वो कहते हैं कि भाई हम अपने राज्य के अंदर तुम्हारा प्रचार कर रहे हैं, तुम्हारी योजना है, तो लोग वोट आपको देंगे, हम तो पावर से वैसे ही चले जाएंगे। तो जैसे दिल्ली के अंदर केस आयुष्मान योजना को दिल्ली के अंदर लागू नहीं कर दिएगा, पर ये आपस में स्टेट में करते हैं कि आरोप लगाते हैं एक दूसरे पे कि मतलब केंद्र सरकार पैसा नहीं दे रही, हम विकास कहाँ से करें। पैसा तो आता है, ऐसी बात नहीं है, लेकिन जनता को बेवकूफ़ बनाया जाता है। और केंद्र सरकार कहती है कि देखो आपके राज्य में जो राज्य सरकार है ना, वो जो दूसरी पार्टी है वो आपकी योजना को लागू नहीं हो रही दे रही, जिसलिए केंद्र विकास नहीं कर पा रहा है। मतलब सेंट्रल जो स्पॉन्सर स्कीम है इस बीजेपी गवर्नमेंट पर ज़्यादा बढ़ी है, क्योंकि प्रधानमंत्री को चाहिए सबसे पहले अपना फोटो, सबसे
अरे झूठ बोल रहा है, ये झूठ बोल रहा है।
पहले अपना फोटो, मतलब अहम ब्रह्मास्त्र करके। तो उन्होंने कई सारी अपनी योजना उनको कम करने की आवश्यकता है ताकि लोगों को जो नॉन को नॉन बीजेपी गवर्नमेंट है वो भी अपना प्रचार। जो हरियाणा के जो सीएम है, बीजेपी गवर्नमेंट है, मनोहर लाल खट्टर, वो चली, उन्होंने एक बिल पारित किया था दो हज़ार बीस में। उनके उसके अकॉर्डिंग जो हरियाणा के लोग हैं उनके पचहत्तर परसेंट रिजर्वेशन दिया जाएगा, जो प्राइवेट कंपनी है हरियाणा के अंदर उनके अंदर पचहत्तर परसेंट रिजर्वेशन दिया जाएगा। तो इसको सुप्रीम कोर्ट ने इनको बहुत बुरी तरह से लताड़ा है और इस बिल को स्टक कर दिया, मतलब फेल कर दिया है, ऐसा बिल पास ही नहीं हो सकता। मतलब ये बिलीव एंड गेम का गेम चलता है, मतलब लोगों से पहले वायदा कर दो कि हम आपको रोजगार देंगे। हरियाणा में बुरी तरह से बेरोजगारी है, अब इस बेरोजगारी से निपटने के लिए आप नई फैक्ट्रियाँ लगाइए और नई मतलब इंसेंटिव दीजिए, और इस पर काम नहीं करेंगे, धर्म के नाम पे लोगों को बांटेंगे बस, और लोगों को बेवकूफ़ बनाएंगे कि हम पचहत्तर परसेंट अगर आपको आज से ऐसा दिया जाना नहीं है। भारत एक देश है, हर कोई व्यक्ति हर कहीं किसी जगह काम कर सकता है, केवल कुछ जगहों को छोड़कर।
इस सज्जन को क्या तकलीफ है भाई, क्या तकलीफ है इनको?
वीडियो को चौथे सेगमेंट पे एंटर करते हैं, वो है पर्सनैलिटी। मतलब जो आदमी है ना उन्होंने अच्छा काम किया है उनके बारे में हम बात करेंगे। दरअसल जाकिर हुसैन को थ्री, तीन ग्रेमी अवार्ड मिले हैं। अब आपको समझ, आपको पता चले लॉस एंजल एंजल्स करके अमेरिका के अंदर एक जगह, वहाँ के अंदर एक अकेडमी है, जो आ, जो हमारे संस्थान है, जो अकेडमी है वो ये आयोजित करती है, पूरी दुनिया में काफ़ी फेमस है। मतलब जो म्यूजिक की इंडस्ट्री के अंदर अच्छे अच्छे लोग आते हैं उनको ग्रेमी अवार्ड मिलना अपने आप में नोबेल प्राइज के बराबर है। जाकिर हुसैन को तीन अवार्ड मिले हैं। इसके अंदर फ्यूजन म्यूजिक ग्रुप एक ए शक्ति करके उसको इसके लिए ग्रेमी अवार्ड मिला है, उसमें जाकिर हुसैन भी थी। पश्तू लैंग्वेज के लिए सर्वश्रेष्ठ वैश्विक वैश्विक संगीत प्रदर्शन के लिए अवार्ड मिला है। एच बी स्पीक में उनको सर्वश्रेष्ठ समकालीन वाद्य एल्बम के लिए उनको ये अवार्ड मिला है। राकेश चौरसिया को बांसुरी वादक के लिए दो पुरस्कार मिले। और कई सारे ऐसे हैं सिंगर संके शंकर महादेवन को, विलोन वादक गणेश राजगोपालन को।
मतलब ये ऐसे अवार्ड हैं, इन्होंने एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ऑर्डिनरी अपने कुछ लोगों से हट करके अपने फील्ड में बढ़िया काम किया है, उनको अवार्ड मिले, लेकिन जनता को उनकी
इनके इनको सम्मान देना चाहिए, रेस्पेक्ट देना चाहिए इनके, मतलब अच्छा है। आप सुनेंगे जो म्यूजिक इंडस्ट्री है, जो एक हमारा एक कल्चर है, इस तरह से ये बात बजाते हैं, तबला बजाते हैं, एक अंदर से स्पिरिचुअल आध्यात्मिक जगत से हम कनेक्ट होते हैं। तो लेकिन आज का जो यूथ है ना, वो डायरेक्शन लिस्ट लेकर के बिग बॉस मनाने जाते हैं, मतलब फालतू की बकवास करते हैं, गाली देते हैं उल्टी सीधी गाली वाला कल्चर, कैरी मिनाटी उनको फॉलो करेंगे, ये अच्छा काम करने लग रहे हैं उनको भी। यूपी के ही एक व्यक्ति है सत्येंद्र सिब्बल। सत्येंद्र सिब्बल आ, आपको जानकर के हैरानी होगी कि you ATS जो यूपी पुलिस की एक टीम है, उन्होंने इनको पकड़ा है। क्या कर रहे हैं भाई साहब, रसिया की जो इंडियन, रसिया के अंदर इंडियन एम्बेसी है ना, जो अंदर जो बैठ करके पाकिस्तान को खबरें आईएसआई को सेपरेट कर भेजने लग रहे हैं, जो इंडियन डिफेंस से रिलेटेड, इंडियन कई सारी सुरक्षा से रिलेटेड, इनको पकड़ा गया है भाई। मतलब धर्म, आप जो धर्म के ऊपर ब्लेम करते हैं ना, मुसलमानों को टारगेट करेंगे, ये जिहादी है, ये वो है, लेकिन धर्म तो भाई पैसे के लिए हर धर्म का आदमी काम कर सकता है। मतलब इस देश द्रोह करने की जो प्रवृत्ति उठती है ना, वो धर्म को देख करके नहीं आती, तो इसलिए उन लोगों को शांत रहना चाहिए। हम वीडियो के लास्ट सेक्शन में आते हैं, जो पाकिस्तान की इतनी बेहतर आप बुरी हालत हो चुकी है इस वक्त पे, उसके बारे में कुछ बात कर देंगे। मतलब पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन हुए आठ फरवरी को, उनका अभी रिजल्ट आने वाला है, कौन जीता है ये पता करना मुश्किल है, क्योंकि आर्मी वहाँ पे कंट्रोल करती है, क्योंकि वो एक धर्म को प्रमुख मान करके चलती थी। मतलब एक धर्म को ऐसा भारत के अंदर आजकल होने लग रहा है, हम बहुसंख्यक हैं, हम ये कर देंगे वो कर देंगे, ऐसे ही पाकिस्तान में भी थी। मतलब इतनी बुरी हालत यहाँ हो चुकी है, जो आर्मी ने पूरा टेक ओवर कर चुका है, आर्मी अपनी कंट्रोल में करती है और सारे इलेक्शंस हुए ना, उसके अंदर जो पीटीआई है, जो इमरान खान की पार्टी है, इमरान खान को जेल में डाल दिया, मतलब अपोजिशन का लीडर है उनको जेल में डाल दिया। नवाज शरीफ की जो पार्टी है वो, वो मतलब उसकी जीत हो सकती है, ऐसा माना जा रहा है कई जगह पे, क्योंकि इलेक्शंस को इलेक्शन होने से पहले कई जगह पे धमाके हुए, कहीं पे पुलिस चौकी को उड़ा दिया गया, कहीं लोगों को मार दिया गया इलेक्शंस के होने की वजह से। चुनाव प्रक्रिया में आ, लोगों के अंदर अफरा तफरी मचाने के लिए, असमंजस पैदा करने के लिए इस तरह की सिचुएशन बनी हुई है। अब आगे पता चलता है कि पाकिस्तान का क्या हाल होता है। मतलब जो एक धर्म के अंदर धर्म जब राजनीति में प्रवेश करने लगता है तो यही हाल होता है देशों का। इसलिए बच करके भारत के लिए एक अच्छा एग्जाम्पल है पाकिस्तान, उसको देख सकते हैं आप। बाकी सब बाय बाय। आपको कैसा लगा है वीडियो, मिलती है नेक्स्ट वीक में, कमेंट सेक्शन में तो बता ही सकते हैं।